नमस्कार, News Nation पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। ipl 2024 अब जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ही रोमांच जो है वो भी बढ़ता ही जा रहा है। जहां एक तरफ हम देख रहे हैं चेन्नई सुपर किंग्स का दबदबा कायम है चेपॉक के स्टेडियम पर, वहीं दूसरी तरफ एक ऐसा मुकाबला भी हमने देखा है जिसकी शायद किसी को उम्मीद नहीं थी। आईपीएल के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर भी हमने देख लिया है। सनराइजर्स हैदराबाद ने दो सौ सतहत्तर रन बना दिए एक ही पारी में। मैच में कुल 523 रन बन गए। मुंबई इंडियंस ने लक्ष्य का पीछा करते हुए 246 रन तक अपना स्कोर जो है पहुंचा दिया था, लेकिन मुकाबला जीतने में कामयाब नहीं हुई। तो ipl 2024 जो है ये कई मायनों में खास है, क्योंकि यहां पर बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स जो हैं शुरुआत में ही टूटते हुए नजर आ रहे हैं। अभी तो शुरुआत है, क्योंकि अभी मैचेस बहुत सारे बाकी है, क्योंकि 26 मई को टूर्नामेंट का फाइनल खेला जाएगा। लेकिन अभी पहले कुछ मैचेस में ही हमें रंग दिख गया है कि कितना ज्यादा रोमांच इस बार आईपीएल में होने वाला है। फिलहाल जब हम बात करेंगे इस वीडियो में तो मुकाबला नंबर 10 यानी कि 10 का दम आपको देखने को मिलेगा। ये बड़ा मुकाबला है, ये मुकाबला खेला जाएगा Royal Challengers Bangalore versus Kolkata Knight Riders के बीच, और ये मुकाबला खेला जाएगा शुक्रवार के दिन यानी कि 29 मार्च को। ये मुकाबला शाम 7:30 बजे शुरू हो जाएगा और ये खेला जाएगा बेंगलोर के m Chinnaswamy stadium में, यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का ये होम ग्राउंड है। और पिछला मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने यहां पर ही जीता था अपने होम ग्राउंड पर। उससे पहले एक मुकाबला चेन्नई के खिलाफ चेपॉक स्टेडियम में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को गंवाना पड़ गया था। यानी कि आरसीबी का ये तीसरा मैच है, एक जीत चुकी है, एक हार चुकी है। वहीं दूसरी तरफ कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करें तो ये कोलकाता नाइट राइडर्स का दूसरा मुकाबला होने वाला है। पहले मुकाबले में आपको याद होगा सनराइजर्स हैदराबाद को कोलकाता नाइट राइडर्स ने हराया था। वहां पर केकेआर की एक शानदार जीत आई थी जिसके हीरो रहे थे आंद्रे रसल। बेहतरीन बल्लेबाजी की थी, बेहतरीन गेंदबाजी की थी, केकेआर ने भी वहां पर दमखम दिखाया था। तो अब मुकाबला है Royal Challengers Bangalore versus Kolkata Knight Riders यानी कि आरसीबी वर्सेस केकेआर के बीच ipl 2024 का मैच नंबर 10। इस वीडियो में बात करेंगे पिच की, चिन्नास्वामी स्टेडियम की पिच का मिजाज कैसा है वो आपको बताएंगे। पहले गेंदबाजी करनी चाहिए, पहले बल्लेबाजी करनी चाहिए, क्या एवरेज टोटल है यहां पर, इसके अलावा पिच से क्या तेज गेंदबाजों को मदद मिलेगी, स्पिनर्स को कब मदद मिलेगी, बल्लेबाज कब एक्सेलरेट कर सकते हैं अपनी पारी को, तमाम चीजें बताएंगे आपको pitch report में। उसके बाद बात करेंगे चेंजेस की, क्या कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं दोनों ही टीमों में, बताएंगे आपको संभावित प्लेइंग 11 में दोनों ही टीमों की। उसके बाद बात करेंगे मौसम की, कहीं बारिश की वजह से मैच में खलल तो नहीं पड़ जाएगी, बारिश के कितने आसार हैं जानेंगे वेदर रिपोर्ट में। उसके बाद बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की कि जब जब रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम आईपीएल के इतिहास में आमने सामने हुई है तब तब किसका पलड़ा ज्यादा भारी रहा है वो जानेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में। और उसके बाद बात करेंगे दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और दोनों टीमों की कमजोरियां क्या हैं, कौन से की प्लेयर्स हो सकते हैं जिन्हें आप चुन सकते हैं अपनी फैंटेसी टीम में, वो भी आपको बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, इस मैच से जुड़ी लगभग हर जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा कमेंट बॉक्स में अभी से ही लिखना शुरू कर दीजिए कि केकेआर या आरसीबी कौन जीतने वाला ipl 2024 का मैच नंबर 10। तो चलिए अब बिना किसी देरी के नजर डालते हैं चिन्नास्वामी की pitch report पर। बेंगलुरु के m chinnaswamy stadium की पिच आमतौर पर सपाट और बल्लेबाजी के लिए अनुकूल रहती है। नई गेंद से पेसर्स को सीम मूवमेंट मिलता जरूर है। पावर प्ले में बल्लेबाज खुलकर शॉट्स खेल सकते हैं। इसके अलावा स्लो बॉलर्स यानी कि जो कटर्स का इस्तेमाल करते हैं या बैक ऑफ the hand का इस्तेमाल करते हैं, वो यहां पर हमेशा महंगे साबित होते हैं। छोटी बाउंड्री से चौके छक्के ज्यादा लगते हैं। इसको ध्यान में रखते हुए गेंदबाज पेस से खिलवाड़ करते हैं। टॉस जीतकर यहां कप्तान पहले गेंदबाजी करने का फैसला कर सकते हैं। तो चिन्नास्वामी ऐसा ही कहता है कि टॉस जीतो और पहले गेंदबाजी करने का फैसला करो। और रिकॉर्ड्स भी बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं ऐसे में कि बेंगलोर के m chinnaswamy stadium के जो रिकॉर्ड्स हैं वो क्या कहते हैं, स्टैट्स क्या कहते हैं, आंकड़े क्या कहते हैं। हालांकि आंकड़े कागजों पर अच्छे लगते हैं, मैदान में जो टीम अच्छा खेलती है वही जीतती है, लेकिन आंकड़े जरूरी हो जाते हैं आपको तैयारी के लिए, रणनीति के लिए आंकड़े जरूरी हो जाते हैं। तो चलिए अब नजर डालते हैं m chinnaswamy stadium के स्टैट्स पर। बेंगलुरु के इस मैदान पर अब तक कुल 89 आईपीएल के मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से 37 मैच पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, जबकि 48 मैचों में पहले गेंदबाजी करने वाली टीम को जीत हासिल हुई है। मैदान पर पहली पारी का जो औसत स्कोर है वो 165 रन का है। तो देखिए हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में अगर हम बात करें, यहां पर पहले बल्लेबाजी करें या पहले गेंदबाजी करें, उसमें भी आप देख सकते हैं कि पहले गेंदबाजी करने वाली टीम ने ही यहां पर ज्यादा मैचेस जीते हैं। तो इस वजह से ही यहां पर एक बार फिर से टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करना ही ठीक होगा। और पिछले मुकाबले में आरसीबी ने पंजाब किंग्स को इसी मैदान पर चेज करते हुए ही हराया था। वहां पर विराट कोहली की एक शानदार पारी देखने को मिली थी, फिनिशिंग टच दिए थे वहां पर महिपाल लोमरोर और दिनेश कार्तिक ने, तो एक अच्छे टच में नजर आई थी आरसीबी की टीम उस मैच में स्कोर का पीछा करते हुए। और चेज मास्टर इस टीम में है तो फिर क्या फिक्र है। अब चेज मास्टर तो इस टीम में है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कुछ बदलावों की क्या गुंजाइश दिखाई देती है, क्या गेंदबाजी में कुछ बदलाव होंगे, केकेआर क्या चेंजेस कर सकती है, वो जानने के लिए आइए नजर डालते हैं RCB vs KKR दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 पर। सबसे पहले बेंगलोर की संभावित प्लेइंग 11 की बात करें तो कप्तान फाफ डुप्लेसी के साथ ओपनिंग करने आते हैं विराट कोहली। नंबर 3 पर रजत पाटीदार आते हैं, जिन्होंने स्टार्ट जरूर मिल गया था पिछली पारी में, लेकिन उसको कैपिटलाइज नहीं कर पाए थे। कैमरॉन ग्रीन आते हैं, जिन्हें 17.5 करोड़ में ट्रेड किया मुंबई इंडियंस से। इसके बाद ग्लेन मैक्सवेल हैं, अनुज रावत हैं, दिनेश कार्तिक, अल्जारी जोसेफ, मोहम्मद सिराज, मयंक डागर, यश दयाल इस टीम में आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। प्लेइंग 11 हो सकती है। बात अगर करें इंपैक्ट प्लेयर की तो इंपैक्ट प्लेयर के रूप में आपको महिपाल लोमरोर नजर आ सकते हैं। बात कोलकाता नाइट राइडर्स की संभावित प्लेइंग 11 की करें तो फिल सॉल्ट और सुनील नारायण ओपनिंग करते हुए नजर आते हैं तेज शुरुआत देने के लिए। नंबर 3 पर वेंकटेश अय्यर हैं बतौर ऑलराउंडर। उसके बाद कप्तान श्रेयस अय्यर, नीतीश राणा, Ramandeep Singh, Rinku Singh, Andre Russell, Harshit Rana, Mitchell Starc और वरुण चक्रवर्ती आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। बात अगर करें यहां पर इंपैक्ट प्लेयर की तो सुयश शर्मा जो है केकेआर के लिए इंपैक्ट प्लेयर हो सकते हैं। तो ये तो बात हो गई दोनों टीमों की संभावित प्लेइंग 11 के बारे में। अब अगर बात करें मौसम की तो क्रिकेट फैंस के लिए गुड न्यूज है कि बारिश की ज्यादा आशंका है नहीं, 20 से 25 फीसदी आशंका जरूर है। बादल छाए रहेंगे, लेकिन बादल छाए रहेंगे, बारिश नहीं होगी, लेकिन रनों की बारिश जरूर हो सकती है इस मैदान पर, क्योंकि हमने अक्सर देखा है चिन्नास्वामी स्टेडियम में बड़े बड़े रिकॉर्ड्स बनते हुए। आरसीबी ने ही इस मैदान पर हाईएस्ट स्कोर बनाया था जो कि टूटा पिछले मुकाबले में आरसीबी और मुंबई के बीच जो खेला गया। इससे पहले अगर बात करें तो आरसीबी ने 2013 में राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स के खिलाफ एक स्कोर बनाया था दो रन का, जिसमें क्रिस गेल की भी एक शानदार पारी आई थी। वो चिन्नास्वामी स्टेडियम का हाईएस्ट स्कोर है। तो यहां पर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने ज्यादा स्कोर्स, बड़े स्कोर्स यहां पर बनते हैं। तो चौकों और छक्कों की बरसात यहां पर हो सकती है, लेकिन अगर बारिश बादल नहीं करेंगे तो क्रिकेट फैंस के लिए एक अच्छी खबर है, पूरे 40 ओवर्स का गेम हमें यहां पर देखने को मिल सकता है। इसके बाद जानना यह जरूरी है हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में कि जब जब केकेआर और आरसीबी की टीम आमने सामने हुई है तब तब आईपीएल इतिहास में किसका पलड़ा ज्यादा भारी रहा है। तो चलिए एक नजर डालते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर। आरसीबी और केकेआर के बीच आईपीएल इतिहास में कुल बत्तीस मैच खेले गए हैं, जिसमें से बेंगलुरु ने चौदह मैच जीते हैं और कोलकाता के खाते में आई हैं अट्ठारह जीत। तो यहां पर केकेआर की जो टीम है वो कहीं ना कहीं हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में ज्यादा हावी नजर आती है, पलड़ा केकेआर का ज्यादा भारी नजर आता है। लेकिन एक बार फिर से होम एडवांटेज जरूर आपको नजर आएगा, क्योंकि पहले जो आठ मैचेस खेले गए, आठ मैचेस अगर आप देखेंगे तो आठों के आठों मैचेस होम टीम ने अपने नाम किए हैं, यानी कि जिसके घर पर मैच उसी का दबदबा यहां पर दिखाई दिया है आठ मैचेस में। अब ये मैच नंबर दस है, यहां पर देखना होगा कि किस तरीके से क्या ये ब्रेक होता है, क्या यहां पर दूसरी टीम यानी कि अवे टीम जीतने में कामयाब होती है या नहीं होती है, ये भी देखना दिलचस्प होगा। तो सबसे पहले हमने बात की है पिच के बारे में, आपको संभावित प्लेइंग 11, वेदर रिपोर्ट और हेड टू हेड रिकॉर्ड्स बताएं। अब अगर बात करें दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या हैं और कमजोर कड़ियां क्या हैं, एक बार फिर से आरसीबी के लिए ओपनिंग पेयर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फाफ डुप्लेसी पहले मैच में अच्छा स्टार्ट दिया था, लेकिन एक बार उसको कन्वर्ट नहीं कर पाए थे बड़ी पारी में। स्टार्ट अच्छा, ताबड़तोड़ स्टार्ट देते हैं, लेकिन एक बड़ी पारी की उम्मीद जरूर रहेगी यहां पर फाफ डुप्लेसी से। विराट कोहली पिछले मुकाबले में शानदार फॉर्म में नजर आए थे, अर्धशतक लगाया था, टीम को जीत के करीब लेकर आए थे और उसके बाद फिनिश कर दिया था दिनेश कार्तिक और महिपाल लोमरोर ने। तो विराट कोहली शानदार टच में नजर आ रहे हैं। रजत पाटीदार ने एक अच्छी पारी जरूर खेली थी। शुरुआत यही कहेंगे कि शुरुआत हुई थी, उतनी ज्यादा बड़ी पारी नहीं थी, लेकिन जितने भी उन्होंने शॉट्स खेले थे इस शुरुआत में वो कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस जरूर देंगे रजत पाटीदार को। यहां पर मैं ये जरूर कहूंगा कि रजत पाटीदार एक बढ़िया ऑप्शन हो सकते हैं अगर आप फैंटेसी टीम बनाते हैं तो, और ग्रैंड लीग में खास तौर पर रजत पाटीदार पर दाव खेला जा सकता है, क्योंकि पिछले मैच में अच्छे शॉट्स लगाए थे, यहां पर एक बड़ी पारी आ सकती है चिन्नास्वामी स्टेडियम में। इसके बाद ग्लेन मैक्सवेल अभी तक बल्ला खामोश है, बल्ले से जब तक नहीं जवाब देंगे तब तक आलोचना होनी शुरू हो जाएगी। ग्लेन मैक्सवेल एक बहुत बड़ा नाम है आरसीबी के लिए, पिछले सीजन कमाल की फॉर्म में थे, इस सीजन उम्मीद होगी कि थोड़ा सा अब और योगदान दे, क्योंकि अभी तक बल्ला जो है खामोश रहा है। ग्लेन मैक्सवेल कमजोर कड़ी पहले दो मैचेस में नजर आए हैं। इसके बाद अगर बात करें अनुज रावत पहले मैच में कमाल की पारी खेली थी, दूसरे मैच में फिर से स्टार्ट मिला लेकिन उसको फिर कन्वर्ट नहीं कर पाए। अनुज रावत भी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, लेकिन महिपाल लोमरोर और दिनेश कार्तिक फिनिशिंग टच की अगर हम बात करें कमाल की लय में नजर आ रहे हैं। तो यहां पर जो आरसीबी की कमजोरी थी आईपीएल शुरू होने से पहले हम बात कर रहे थे कि मिडल ऑर्डर जो है वो कमजोर है, उसको कहीं ना कहीं मजबूत दिखाई दिया है पिछले मुकाबले में जो पंजाब किंग्स के खिलाफ हमने देखा था। तो यहां पर मिडल ऑर्डर भी अच्छा खासा संतुलित नजर आता है। तेज गेंदबाजी एक कंसर्न जरूर है, मोहम्मद सिराज जरूर है लेकिन अकेले पड़ जाते हैं, साथ चाहिए होगा। दूसरी तरफ से अगर रन लीक होते रहते हैं तो फिर मोहम्मद सिराज को भी यहां पर ज्यादा फायदा नहीं मिलता है इस चीज का। तेज गेंदबाजी कंसर्न जरूर है, स्पिन भी कंसर्न जरूर है। करण शर्मा वो पहला मैच खेले थे, उसके बाद उन्हें नहीं खिलाया गया था दूसरे मैच में। अगर आप देखेंगे तो यहां पर स्पिन गेंदबाजी जो है वो एक कंसर्न जरूर रहने वाला है। मयंक डागर वहां पर है लेकिन उतना ज्यादा एक्सपीरियंस अभी नहीं है। मैक्सवेल है लेकिन पार्ट टाइम स्पिनर है, तो स्पिन जो है आरसीबी की वो कहीं ना कहीं उनके हरवाने में योगदान दे सकती है, ये मैं कहूंगा। तो स्पिनर्स पर उतना ज्यादा भरोसा शायद नहीं किया जा सकता। केकेआर की बात करें, सुनील नारायण देखिए गेंदबाजी अच्छी की थी, अच्छे टच में नजर आ रहे हैं, लेकिन बल्ले के साथ I don't think good option होगा यहां पर केकेआर के लिए भी कि उन्हें ओपनिंग में भेजे। ओपनिंग में ना भेजकर उन्हें शायद डाउन the order भेजना चाहिए। अब थोड़ी सी सोच बदलने की जरूरत है, पावर प्ले का इस्तेमाल करना है तो वहां पर आप फिल सॉल्ट और वेंकटेश अय्यर के साथ भी ओपनिंग कर सकते हैं। एक सुझाव या यूं कहें कि एक ऑप्शन हो सकता है केकेआर के लिए। इसके अलावा श्रेयस अय्यर, भाई इनका बल्ला चलना जरूरी है, कप्तान है, कप्तान अगर बल्ला नहीं चलाएंगे तो फिर पूरी टीम कहीं ना कहीं संकट में नजर आएगी। श्रेयस अय्यर एक कमजोर कड़ी हो जाते हैं। इस टीम के पास बैटिंग में डेप्थ काफी ज्यादा है, आप देखेंगे रिंकू सिंह वहां पर आते हैं, आंद्रे रसल वहां पर आते हैं, तो डेप्थ बहुत ज्यादा है बल्लेबाजी में इनकी, जो कि फायदा पहुंचाती है। नीतीश राणा इनकी टीम में मौजूद हैं, बल्लेबाजी में डेप्थ जरूर है लेकिन वो नंबर तीन चार पांच वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंसर्न जरूर है कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए। गेंदबाजी इस टीम की अच्छी है, गेंदबाजी में मेरे हिसाब से शायद इनको कोई समस्या आएगी नहीं। मिचेल स्टार्क इनके पास मौजूद हैं, उन्नीसवें ओवर में छब्बीस रन जरूर खा लिए थे, लेकिन एक बार फिर से वो छब्बीस से आप जज नहीं कर सकते क्योंकि मिचेल स्टार्क एक ऐसा गेंदबाज है जो किसी भी मैच में आपको अकेले अपने दम पर मैच जिताता हुआ नजर आ सकता है। तो Mitchell Starc is a good option, is a good pick मेरे हिसाब से कि उनका यहां पर प्रदर्शन अच्छा हो सकता है। जिस तरीके से लेफ्ट आर्म पेसर हैं और विराट कोहली हो चाहे फाफ डुप्लेसी हो, उनको फंसाते हुए नजर आ सकते हैं मिचेल स्टार्क। इसलिए तेज गेंदबाजी केकेआर की मेरे हिसाब से मिचेल स्टार्क के आने के बाद काफी ज्यादा मजबूत नजर आती है। तो हमने सबसे पहले बात की पिच के बारे में, उसके बाद आपको संभावित प्लेइंग इलेवन बताया है, बात की है मौसम के बारे में, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स और दोनों टीमों के मजबूत पक्ष क्या है और कमजोर कड़ियां क्या हैं। तो ये सब कुछ जानने के बाद आपको क्या लगता है, कोलकाता नाइट राइडर्स या फिर रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर, कौन सी टीम जीतने वाली है ipl 2024?
का मैच नंबर 10? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसके अलावा अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है News Nation और News Nation स्पोर्ट्स को, तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि यहां पर ओकिनावा प्रेजेंट्स चैंपियंस की जंग पूरे आईपीएल सीजन आपको देखने को मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया।